हेलो दोस्तों, आप सभी का सोनम की रसोई में स्वागत है। तो आज हम लेकर आए हैं एकदम नई रेसिपी। जैसे कि काफ़ी लोग होते हैं पालक नहीं पसंद करते हैं खाना, तो हमने पालक को कुछ अलग तरीके से बताया है बनाने के लिए। तो आप लोग अगर इस तरीके की पालक बनाएंगे तो मुझे महसूस हो रहा है कि आप सभी को बहुत पसंद आएगी। तो हमने यहाँ पर पालक को अच्छे से वॉश कर लिया था और छोटे-छोटे तरीके से इसे काट लिया है मैंने। तो मैंने एक कुकर लिया, उसमें डाल दिया मैंने पालक। अब डालूँगी मैं उड़द दाल। तो आप काली वाली भी ले सकते हो और हरी वाली भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डाली है कुछ हरी मिर्च, 2 लहसुन की कलियाँ, स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पर हम डालेंगे अब पानी। तो हमने यहाँ पर 3 गिलास पानी ले लेना है। आधा किलो हमारी पालक थी और एक छोटी कटोरी दाल थी। तो इसे हमें अच्छे से मिक्स कर देना है सभी को। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे। तो अब इसे हम गैस जला लेते हैं और कुकर हम ना रख देते हैं। तो हमें 3 से 4 सीटियाँ लगानी हैं। तो लीजिए हमारी पालक जो है पक चुकी है। तो आप लोग कह रहे होंगे ये पानी अलग है और ये पालक अलग है। तो हम इसमें एक ट्रिक करने वाले हैं। तो हम यहाँ पर लेंगे 2 से 3 चम्मच गेहूं का आटा, उसमें डालेंगे हम पानी, उसे हम अच्छे से घोल लेंगे क्योंकि इसमें गांठें ना पड़े। देखिए इस तरीके से हमको घोल लेना है इसको। इसे हम थोड़ा भी पतला करेंगे, तो इसमें थोड़ा पानी और डाल देते हैं। तो इस तरीके का हमको घोल तैयार कर लेना है। तो अब इसे हम डालेंगे पालक और दाल में। तो चलिए चलते डाल देते हैं। तो लीजिए हमने डाल दिया ये अपना आटे का घोल। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा हमें इसे पकाना है 1 से 2 मिनट। इस तरीके का हम इसे मिक्स कर देंगे। तो हमें धीमी आंच में इसे पकने देना है। तो अब देखिए हमारे इस पालक और दाल का मिक्सचर किस तरीके से तैयार हुआ, देखिए। तो अब ना ही पानी अलग है ना ही हमारी पालक। तो हमने यहाँ पर ले लिया सरसों तेल, आप घी का यूज भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर ले लिया थोड़ा सा ज़्यादा लहसुन। जितना ज़्यादा लहसुन होगा उतना अच्छा हमारा ये sagpaitha बनेगा। तो हमारे यहाँ गांव में इसे sagpaitha बोलते हैं। तो आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर शेयर करिए। तो अब यहाँ पर हम डाल देंगे आधा चम्मच हींग।
थोड़ा सा और डाल देती हूँ, इससे हमारे पालक और दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है हींग से। तो हमने यहाँ पर डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, जिससे कलर हमारे दाल का बहुत अच्छा आएगा। अब यहाँ पर हम डाल देंगे कुछ लाल मिर्च, 3 से 4। आप चाहें इसे तोड़ के भी डाल सकते हैं, पर यहाँ पे मैंने खड़ी ही डालती हैं। तो इसे हम अच्छे से भून लेंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे एक चुटकी कश्मीरी मिर्च, जिससे हमारे sagpaitha का कलर बहुत ही सुंदर आएगा और देखने में बहुत सुंदर लगता है। तो लीजिए, हमने डाल दिया अपना ये पालक और दाल का मिक्सचर। तो देखिए हमारा ये sagpaitha बनकर रेडी हो गया है। तो इसे हम चला देते हैं थोड़ा सा। सच में अगर आपको एक रोटी की भूख होगी तो यहाँ पर आप 4 रोटियाँ खाएंगे, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा इस रेसिपी को और कमेंट्स में बताइए किस तरीके का बना है और कैसा लगा खाने में। तो हमने यहाँ पर सर्विंग कैस्ट्रॉल में सर्व कर दिया है। तो लीजिए, हमारा sagpaitha बनकर तैयार है। तो किस किस को पसंद आया है प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो आप लोग कमेंट्स में प्लीज़ ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर शेयर करिएगा। तो मिलते हैं हम अगली रेसिपी पर, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।